इस वीडियो में हम रैंकिंग फैक्टर्स को मज़ीद डिटेल में देखेंगे कि किस किस तरह के रैंकिंग फैक्टर्स हैं। असल में रैंकिंग फैक्टर्स को मुख्तलिफ कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। आ, उन कैटेगरी में एक कैटेगरी है On page रैंकिंग फैक्टर्स, या उसको on page SEO optimization भी कह सकते हैं। एक कैटेगरी है Off page Optimization, या उसको Off page रैंकिंग फैक्टर्स भी आप कह सकते हैं। On page रैंकिंग फैक्टर्स वो फैक्टर्स होते हैं जिसमें आपकी वेबसाइट के ऊपर जो जो आपने इंफॉर्मेशन क्रिएट की है, जो जो इंफॉर्मेशन आप कंट्रोल कर सकते हैं, वो उस पर कुछ भी करने को On page फैक्टर्स में कहलाता है। सो फॉर एग्जांपल, आपने वेबसाइट बनाई, आप उसका टाइटल आप लिखेंगे तो वो On page फैक्टर है। आप उसका कंटेंट लिखेंगे, आप उस कंटेंट में इमेज डालेंगे, आप उस कंटेंट को ऑप्टिमाइज़ करेंगे, उसकी लैंग्वेज ठीक करेंगे, उसका लेआउट ठीक करेंगे। ये सारे के सारे फैक्टर्स जो हैं ये On page फैक्टर्स कहलाते हैं, क्योंकि ये आप अपनी वेबसाइट के ऊपर करते हैं। So Google on page factors को देखता है, लेकिन गूगल फिर Off page फैक्टर्स को देखता है। ऑफ पेज का मतलब ये है कि वो फैक्टर्स जो ऑफ द पेज हैं। ऑफ द पेज मतलब जो आपके पेज पर नहीं है। अगर वो आपके पेज पर नहीं है तो इसका मतलब कि वो किसी और के पेज पर है। सो ऑफ पेज में बेसिकली हम इसको अगर अंडरस्टैंड करें तो ये नॉर्मली लिंक बिल्डिंग भी कहलाती है। सो गूगल में seo करने के लिए दो इंपॉर्टेंट जो पहलू हैं वो एक तो On page है कि On page मतलब आप अपनी वेबसाइट में जो जो करते हैं वो आप कर सकते हैं, लेकिन साथ फिर आप Off page भी करते हैं। वो पहलू जो आप अपनी वेबसाइट पे नहीं करते बल्कि वो किसी की वेबसाइट में करते हैं, और किसी की वेबसाइट में करने से मुराद यही है कि वो आप वहाँ से लिंक्स लेते हैं, और इस लिंक्स लेने को लिंक बिल्डिंग भी कहा जाता है। और आम तौर पर ये समझा जाता है, इसकी कोई रेफरेंस ख़ास नहीं है, लेकिन नॉर्मली ये माना जाता है कि On page Optimization का तकरीबन seo के अंदर थर्टी परसेंट रोल है, जबकि Off page Optimization का इसमें सेवेंटी परसेंट रोल है। इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अगर इम्पोर्टेंस वाइज देखा जाए तो On page Optimization जो है वो एक दफ़ा हो जाती है। फॉर एग्जांपल, आपने एक दफ़ा पेज बनाया, उस पेज को आपने टाइटल भी लिख लिया, उसके ऊपर हेडिंग्स भी दे दी, उसको कंटेंट भी लिख लिया, जब सब कुछ कर लिया, वो एक दफ़ा लिखा गया, उसके बाद आप उसको छोड़ देते हैं। लेकिन अब आपने इसको प्रमोट करना है तो आप क्या करेंगे, आप हर रोज़, हर महीने, हर हफ्ते आप इसको दूसरी वेबसाइट्स पे जाकर जहाँ पर लोग बात कर रहे हैं कि भाई हमें ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप वहाँ पर अपना लिंक देते हैं कि भाई ये आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, ये मैंने इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, आप यहाँ से कर सक कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस, इसको बोलते हैं लिंक बिल्डिंग या Off page Optimization, जिसमें आप एक्चुअली अपनी कंटेंट को कोशिश करते हैं कि कहीं से लिंक करें और वो लिंक एथिकल होना चाहिए। आ, उसमें ये है कि अगर कोई इन्फॉर्मेशन मांग रहा है तो आप उसको लिंक दे दें, वो क्लिक करेगा, आपकी वेबसाइट पे आएगा, ट्रैफिक भी आएगी, लेकिन जब गूगल उस वेबसाइट को क्रॉल करेगा तो वो आपकी वेबसाइट पे भी आएगा। जैसे कि हमने बिहेवियर स्टडी किया कि गूगल कैसे वेबसाइट टू वेबसाइट या लिंक टू लिंक क्रॉल करता है इंफॉर्मेशन को। इन दो कैटेगरीज के अलावा एक तीसरी कैटेगरी जो बड़ी तेज़ी से आम हो रही है seo के अंदर, वो टेक्निकल seo के नाम से कहलाई जाती है। टेक्निकल seo में बेसिकली क्या होता है कि टेक्निकल फैक्टर्स जो नॉर्मली आम मार्केटर नहीं कंट्रोल कर सकते, जिसके लिए डेवलपमेंट की ज़रूरत होती है या डेवलपर की ज़रूरत होती है, जिसके लिए सर्वर साइड पे या दूसरी चीज़ें जहाँ टेक्निकल इंफॉर्मेशन इन्वॉल्व हो जाती है, उसको टेक्निकल seo का नाम दिया जाता है। उसमें कुछ पहलू हैं, फॉर एग्जांपल कि आपको वेबसाइट की स्पीड बेहतर करनी है, तो ये टेक्निकल मैटर है। आप जितना मर्ज़ी अच्छा कंटेंट लिख लें, अगर आपकी वेबसाइट लोड ही नहीं हो रही, अगर उसका सर्वर किसी दूसरे मुल्क में है, अगर उसकी आईपी किसी दूसरे मुल्क में है, अगर उसके ऊपर एसएसएल सर्टिफिकेट नहीं लगा हुआ, ये सारी चीज़ें टेक्निकल बुनियादों पे हैंडल की जाती हैं। और नॉर्मली seo में बहुत सारी चीज़ें डेवलपर के ऊपर भी डिपेंड कर रही होती हैं। सो उन चीज़ों को नॉर्मली अगर हम कैटेगराइज करें तो वो टेक्निकल seo कहलाती है। So technical SEO plus on page optimization plus off page optimization, ये तीनों का मजमुआ मिलाकर बेसिकली एक अच्छी seo स्ट्रैटेजी बनती है, जिसके तहत आप अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ करते हैं और उसको कोशिश करते हैं कि वो रैंक करे।